आज हम aloo ke papad बनाने वाले हैं। वैसे तो जो आप aloo ke papad बनाते हैं, उसके लिए पहले आप आलू cooker में उबालते हैं, फिर आलू कद्दूकस करके papad बनाते हैं। लेकिन आज हम कच्चे आलू से एकदम नए तरीके के papad बनाएँगे। आलू के papad बनाना बहुत ही आसान है। इसको आप कम समय में घर पर जल्दी से बना सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
papad बनाने के लिए सबसे पहले हम आलू को पकाएँगे। तो गैस पर कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में डालेंगे हम एक लीटर पानी। अब इसमें हम एक चम्मच नमक डालकर मिलाएँगे। नमक को पानी में अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें हम आलू को डालेंगे। यहाँ पर हमने पांच कच्चा आलू छोटे-छोटे पीस में इस तरह से काट लिया है। पूरे आलू को हम पानी में डालेंगे। आलू को हमने छोटे-छोटे पीस में इसलिए काटा है क्योंकि इससे आलू पकने में कम समय लेगा, ये जल्दी से पक जाएंगे। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे। आलू को 10 से 12 मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएंगे। बीच-बीच में हम एक दो बार आलू को चेक कर लेंगे कि आलू पके हैं या नहीं। लगभग 12 मिनट बाद हम आलू को चेक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू अच्छे से पक चुका है। अब गैस को हम बंद करेंगे और पूरे आलू को पानी से छानेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पतीले के ऊपर छन्ना लगाया है। इसी छन्ने में पूरे आलू को डाल देते हैं। आलू को छानने के बाद इसे हम 2 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, जिससे जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है वो पतीले में निकल जाए। अब आलू को सारा पानी निकल गया है तो इसे हम एक बर्तन में निकालेंगे। अब आलू को हम अच्छे से मैश करेंगे। papad के लिए हमें आलू को अच्छे से मैश करना है, जिससे इसमें आलू के ढोंके बिल्कुल न रहें। आलू को आप चाहें तो कटोरी या फिर गिलास से मैश कर सकते हैं, क्योंकि आलू गर्म रहने पर जल्दी से फूट जाते हैं, तो इसलिए इसे आप कटोरी, गिलास या फिर मैशर से मैश कर सकते हैं। आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें हम नमक मिलाएंगे। पहले इसमें हम एक छोटी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। इसके बाद एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक हमने थोड़ा सा आलू पकाते समय डाला था, इसलिए नमक कम डाल रहे हैं। और थोड़ा सा हरा धनिया डालकर सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। aloo ke papad सादे अच्छे लगते हैं, इसलिए हमने इसमें मसाला नहीं डाला है। अगर आपको चटपटा पसंद है तो आप इसमें थोड़े बहुत मसाले डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं, थोड़े मसाले डालें। सारे चीज़ों को मिलाकर हमने papad के लिए आलू तैयार कर लिया है। अब हम papad बनाएंगे। papad बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक पॉलीथीन बिछाया है। एक पॉलीथीन हमने इस तरह का छोटे साइज़ के लिया है। इसी पॉलीथीन से हम papad को बनाएंगे। जो पॉलीथीन हमने बिछाया है पहले उस पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तेल हमने सरसों का लिया है, लेकिन आप चाहें तो कोई भी तेल ले सकते हैं। तेल लगाने से क्या होगा, papad इसमें चिपकेंगे नहीं और सूखने के बाद papad आसानी से पॉलीथीन को छोड़ देंगे। papad के लिए पहले हम आलू की छोटी-छोटी लोइयां बना लेते हैं।
इस तरह से चिकना चिकना चार से पाँच लोई बना लेते हैं। आप जितना बड़ा पापड़ बनाना चाहते हैं, लोई को उसी हिसाब से बनाएँ। अब हम पापड़ को बनाएँगे तो एक लोई पहले पॉलीथीन पर रखेंगे। लोई के ऊपर थोड़ा सा तेल लगाएँगे। अब इसके ऊपर से हम छोटी वाली पॉलीथीन रखेंगे। पापड़ हम प्लेट से बनाएँगे तो इसी प्लेट से हम लोई को दाब कर पापड़ बना लेते हैं। आप देख सकते हैं बिना मशीन का कितना बढ़िया पापड़ बना है। अगर आपके पास मशीन नहीं है तो पापड़ को आप प्लेट, थाली या फिर हाथ से बना सकते हैं। अब दूसरा पापड़ हम आपको थाली से बनाकर दिखाते हैं। तो पहले हम लोई के ऊपर तेल लगाकर पॉलीथीन लगाएँगे। यहाँ पर हमने छोटी थाली लिया है। अब इसी थाली से हम पापड़ बनाकर दिखाते हैं। अब एक पापड़ हम आपको हाथ से बनाकर दिखाते हैं। हाथ से भी पापड़ बहुत बढ़िया बनता है। बिना थाली, प्लेट या मशीन के हाथ से पापड़ बढ़िया बना सकते हैं। इस तरह से चारों तरफ से हाथ से फैलाते हुए पापड़ को बना लेते हैं। आप देख सकते हैं तीसरा पापड़ हमने हाथ से बनाया है। अगर आपके पास मशीन है तो आप मशीन से पापड़ बना सकते हैं या फिर इस तरह से हाथ से बना सकते हैं। आपको जो आसान लगे उसी हिसाब से आप पापड़ को बना सकते हैं। इसी तरीके से हम पूरे आलू का पापड़ बना लेते हैं। aloo ke papad आप घर पर ज़रूर बनाए होंगे, लेकिन ये पापड़ कम समय में जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है और जल्दी ख़राब भी नहीं होंगे। इसको आप एक बार बनाकर साल भर स्टोर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं एक एक करके हमने पूरे आलू का पापड़ बना लिया है। अब इसको हम एक से दो दिन तक तेज़ धूप में सुखाएंगे। अगर धूप तेज़ है तो एक दिन में सूख जाएंगे, अगर हल्के धूप है तो दो दिन लग जाएंगे। एक दिन बाद आप देख सकते हैं पापड़ अच्छे से सूख कर कड़क हो गए हैं। सूखने के बाद आप देख सकते हैं पापड़ कितना बढ़िया लग रहा है। इसको आप इसी तरह डिब्बे में स्टोर करके साल भर रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होंगे। अब हम पापड़ को तल कर दिखाते हैं। पापड़ को तलने के लिए तेल हमने अच्छे से गर्म किया है और गैस को हमने मीडियम में रखा है। अब एक एक पापड़ हम तेल में डालकर तल लेते हैं। यह आलू का पापड़ तलने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसमें आप देख सकते हैं इसको फ्राई करने में कितना कम समय लग रहा है। ये बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। बस इसे तेल में डालें और तुरंत पलट कर निकाल लें। aloo ke papad तेल नहीं सोखते हैं और जल्दी से फ्राई भी हो जाते हैं।
यहाँ पर हमने थोड़े papad फ्राई कर लिए हैं। बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट आलू papad हमारे बने हैं और ये papad बहुत क्रिस्पी भी हैं। तोड़ने से आपको पता चल रहा होगा कितना क्रिस्पी और कुरकुरा papad बना है। आप भी इसी तरह से बहुत ही आसानी से aloo papad बना सकते हैं। एक बार इसको बनाकर साल भर स्टोर करके रख सकते हैं। जब आपको papad खाने का मन हो तो आप इसे तेल में तलकर खा सकते हैं।